फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका हमारे हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम पढ़ेंगे लर्निंग के बारे में। लर्निंग मतलब अधिगम। इसका जो डेफिनेशन दिया हुआ है ये ही बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि अनुभव द्वारा व्यवहार में अपेक्षाकृत अस्थायी परिवर्तन को अधिगम कहते हैं। कई बार एग्ज़ाम में क्या देता है, अस्थायी की जगह अस्थायी दे देता है, तो वो हमारा गलत हो जाता है, वो कंफ्यूज करने के लिए दे देता है। तो अधिगम क्या होता है, तो जो हम अनुभव करते हैं उसके द्वारा हमारे जो व्यवहार में अपेक्षाकृत अस्थायी परिवर्तन होता है वो अनुभव होता है। तो आ, ये हमारा हो गया अधिगम। अब हम बात करेंगे लर्निंग प्रोसेस की। तो लर्निंग प्रोसेस क्या होता है, तो लर्निंग प्रोसेस जो होता है वो हमारे जन्म से लेके हमारी मृत्यु तक चलता है। मतलब हम जब से पैदा होते हैं और जब तक हमारी मृत्यु नहीं हो जाती है, हम कुछ ना कुछ हमेशा सीखते रहते हैं, और जो हम कुछ ना कुछ हमेशा सीखते रहते हैं वही हमारा अधिगम होता है। तो लर्निंग प्रोसेस जन्म से मृत्यु तक चलता है। और लर्निंग प्रोसेस जो है ये एक सामाजिक क्रिया भी है, मतलब हम समाज के द्वारा भी हमेशा कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, लेकिन हम समाज के द्वारा कुछ ना कुछ हमेशा सीखते रहते हैं। सीखना जो है वो अनुकूलन की प्रक्रिया है। अनुकूलन क्या होता है वो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि अनुकूलन होता क्या है। सार्वभौमिक प्रक्रिया होती है, मतलब ये एक यूनिवर्सल प्रोसेस होता है सीखना जो है, क्योंकि हर आदमी हमेशा कुछ ना कुछ सीखता रहता है, ये एकदम सार्वभौमिक है। मानसिक प्रक्रिया होता है, जटिल प्रक्रिया भी होता है, जिसमें लर्नर की एक्टिव इंगेजमेंट की ज़रूरत होती है। लर्नर मतलब होता है जो अधिगम करता होता है, मतलब जो सीख रहा होता है। लर्निंग प्रोसेस में एरर्स, मिस्टेक, मिसकॉन्सेप्शन, मतलब जिसको हम भ्रांतियाँ कहते हैं, ये होना बहुत ही प्रासंगिक होता है, मतलब ज़रूरी होता है, क्योंकि कहा जाता है कि बच्चे जो गलतियाँ करते हैं, जो मिस्टेक होते हैं, वो भी हमारे लर्निंग प्रोसेस की एक प्रक्रिया होती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रक्रिया इसको कहा जाता है। नेक्स्ट लाइन में वही लिखा भी है, एरर, मिस्टेक, मिसकॉन्सेप्शन अधिगम प्रक्रिया का एक भाग है जिसमें लर्नर्स के चिंतन प्रक्रिया को समझा जा सकता है। मतलब जो हम जो लर्नर होता है, मतलब जो अधिगम करता होता है, वो अगर गलतियाँ करता है, मिस्टेक करता है, एरर करता है, तो उससे हम उसके चिंतन के जो प्रोसेस होती है उसको समझ सकते हैं कि वो क्या सोच रहा है, उसकी सोच किस तरफ जा रही है, क्योंकि जैसा जैसी उसकी सोच रहेगी वो उसका वैसा ही जवाब दे रहा होगा, चाहे वो गलत हो चाहे वो सही हो। बच्चों द्वारा होने वाली जो गलतियाँ होती हैं बच्चों और वयस्कों के चिंतन में गुणात्मक भिन्नता को भी बताती हैं। ये जो लाइन लिखी हुई है ये जीन पियाजे ने कहा है कि जो बच्चे गलतियाँ करते हैं और जो वयस्क गलतियाँ करते हैं उसमें गुणात्मक भिन्नता होती है। उसकी मात्रा समान हो सकती है लेकिन उसकी गुणात्मक गुणात्मक भिन्नता अलग होती है।
तो ये हो गया लर्निंग प्रोसेस के बारे में। और अब हम पढ़ेंगे अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक। तो अधिगम को प्रभावित करने वाले तीन कारक होते हैं। एक होता है हमारा स्टूडेंट, सेकंड Teacher होता है और थर्ड हमारा होता है पाठ्यक्रम जिसको हम कहते हैं, सॉरी वातावरण जिसको हम कहते हैं, वो होता है हमारा थर्ड। तो बच्चा जो होता है अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक में तो फिज़िकल मेंटल डेवलपमेंट, बच्चे का जो फिज़िकल और डेवलप मेंटल डेवलपमेंट होता है वो भी अधिगम में बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि बच्चा अगर फिज़िकली और मेंटली स्ट्रांग नहीं होगा तो वो अधिगम प्रोसेस आगे नहीं बढ़ सकती है। बच्चे की रुचि भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि अगर आदमी किसी कार्य को करने में रुचि लेता है तो ही वो उस कार्य को करने में सफल भी होता है। अगर आपको किसी कार्य करने की रुचि नहीं होगी, आप कोई भी कार्य कर रहे हो, अगर आपको उसमें इंटरेस्ट ही नहीं है तो आप वो कार्य अच्छे से नहीं करोगे और आप उसमें अच्छा रिस्पॉन्स भी नहीं दोगे। इंटेलिजेंस लेवल मतलब जो आईक्यू लेवल होती है बच्चे की, वो भी अधिगम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। बच्चे की आईक्यू लेवल अगर बहुत कम है, जड़ बुद्धि है, मूढ़ बुद्धि है, तो आप उसे चाहे कितने भी अच्छे प्रोसेस से सिखा लो, वो नहीं समझ पाता है चीज़ों को। मोटिवेशन, जो अभिप्रेरणा का लेवल होता है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि बच्चे अगर अभिप्रेरित होते हैं, चाहे वो आंतरिक हो चाहे वो बाह्य हो, तो भी वो अच्छा करते हैं। बच्चे का संवेग, उसके इमोशंस भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और इमोशंस भी जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं पॉजिटिव और एक होते हैं नेगेटिव। तो पॉजिटिव इमोशंस में क्या होता है, हर्ष, आशा, स्नेह, ये सब पॉजिटिव होते हैं। लेकिन नेगेटिव इमोशंस क्या होता है, डर, चिंता, बोरियत। तो ये दोनों भी जो होता है ये बच्चे के लर्निंग पावर को, लर्निंग प्रोसेस को इफ़ेक्ट करता है। मैच्योरिटी, परिपक्वता भी ज़रूरी होती है। बच्चे अगर मैच्योर नहीं होंगे, मतलब आप छोटे बच्चे को तो नहीं कह सकते, लेकिन अगर वो अपने मैच्योरिटी लेवल पे हैं और वो अगर छोटे बच्चों जैसी हरकतें करते हैं तो आप उन्हें उनके बराबर की चीज़ों को नहीं सिखा पाएंगे, क्योंकि उनके दिमाग अभी बच्चों की तरह है। कल्चर जो होता है बच्चे का, मतलब बच्चे की जो संस्कृति होती है वो भी बहुत अच्छा रोल प्ले करती है बच्चे के सीखने में। अब सेकंड है हमारा Teacher. तो Teacher जो होता है, सबसे पहले तो Teacher को अपने विषय का ज्ञान होना चाहिए। अगर आप हिंदी के Teacher से मैथ पढ़ोगे तो जाहिर सी बात है वो नहीं पढ़ा पाएंगे। तो यही इसमें लिखा हुआ है कि Teacher जो होता है वो जो चीज़ भी पढ़ाने जा रहा है, जो चीज़ आपको सिखाने जा रहा है, सबसे पहले उसे अपने विषय का ज्ञान होना चाहिए। अगर उसे उसके विषय का ज्ञान ही नहीं है तो वो भी अधिगम को प्रभावित करेगा। इंडिविजुअल डिफरेंसेस का ज्ञान होना चाहिए। बच्चे जो हैं, Teacher जो है वो बच्चों में इंडिविजुअल डिफरेंस कर सके, मतलब व्यक्तिगत भिन्नता कर सके कि किस बच्चे का लेवल क्या है और कौन सा बच्चा किस लेवल पे सीख सकता है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। फिर है चाइल्ड सेंटर्ड होना चाहिए, बाल केंद्रित होना चाहिए, इसको तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है, ये तो एकदम भरा हुआ है हर जगह। एक्टिव एंड इंटरेस्टेड होना चाहिए, जो हमारा Teacher है वो भी बहुत सक्रिय होना चाहिए और उसे भी रुचि होना चाहिए जो चीज़ वो पढ़ा रहा है, अर्थात अगर वो रुचि नहीं लेता है तो वो अच्छे से आपको नहीं पढ़ा सकता है। गुड टीचिंग मेथड होना चाहिए, उसका शिक्षण कौशल जो है वो बहुत अच्छा होना चाहिए। शिक्षा शास्त्रीय उपागम मतलब पेडागॉजी बेस्ड वो पढ़ाए। बात करें अगर वातावरण की, तो वातावरण में सबसे पहले हमारा आता है स्कूल का Environment आता है, क्लास का Environment आता है जो कि पॉजिटिव होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, सहयोगात्मक और सहकारात्मक होना चाहिए। मतलब ऐसा वातावरण दें कि बच्चे जो है वो सहयोग और सहकारात्मक भावना उनके अंदर हो। और फैमिली का जो Environment होता है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है बच्चों के लिए। नेक्स्ट है हमारा अधिगम वक्र। तो अधिगम वक्र क्या होता है? अधिगम वक्र जो होता है ये हमारे जो सीखने के स्तर होते हैं उसको ग्राफ के जरिए बताता है। जैसे कि जब अधिगम की मात्रा, प्रभाव, क्षमता आदि को किसी माध्यम माध्यम जैसे कि ग्राफ हो गया, आरेख हो गया, कुछ भी हो गया, से अगर प्रदर्शित किया जाता है तो वो अधिगम वक्र कहलाता है, मतलब Learning Curve. इसमें क्या होता है, इसमें अधिगम की अधिकता, न्यूनता या शून्य स्थिति व्यक्त की जाती है। तो अधिगम वक्र जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, तो वो चार प्रकार के होते हैं। एक होता है सरल रेखीय वक्र, एक होता है उन्नतोदर, नतोदर और फिर मिश्रित। तो सरल रेखीय वक्र जो होता है जिसको हम स्ट्रेट लाइन कर्व कहते हैं, ये क्या होता है, इसमें इसमें सीखने की जो गति होती है वो एक समान होती है, ना ही बढ़ती है ना ही घटती है, एक समान रहती है, तो इसको अच्छा नहीं माना जाता है। वहीं अगर बात करें उन्नतोदर की, तो उन्नतोदर जो होता है इसमें सीखने की गति शुरू में तो बहुत तेज़ होती है, परंतु आगे चलकर एक उच्चतम बिंदु प्राप्त करने के बाद उसके जो सीखने की गति होती है वो ऑटोमेटिक क्या होती है, धीमी हो जाती है। तो ये भी अच्छा नहीं होता है, इसको हम नेगेटिव कर्व भी कहते हैं, क्योंकि आपने देखा भी होगा कि कोई कोई बच्चे ऐसे होते हैं कि वो जब छोटे होते हैं तो बहुत ही तेज़ होते हैं, हर एक चीज़ को बहुत जल्दी सीख लेते हैं, लेकिन जैसे जैसे वो बड़े होते जाते हैं उनके सीखने की गति जो है वो धीमी होती जाती है। तो उन्हीं बच्चों की बात इसमें की गई है, इसको हम नेगेटिव कर्व भी कहते हैं। वहीं अगर बात करें नतोदर कर्व की, तो इसको हम पॉजिटिव कर्व कहते हैं। और क्यों कहते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है कि बच्चा धीरे धीरे चीज़ों चीज़ों को सीखता है और धीरे धीरे करके उसकी गति जो है वो धीरे धीरे बहुत आगे बढ़ जाती है। तो इसमें सीखने की गति पहले धीमी होती है, लेकिन बाद में इसकी गति तेज़ हो जाती है।
मिश्रित कर्व की बात करें तो इसमें सीखने की गति ना तो तेज होती है ना ही कम होती है, ये एस आकार का होता है, इसको एस कर्व भी कहते हैं। अब अगर हम बात करें अधिगम स्थानांतरण की, Transfer of Learning की, तो जब कोई एक सीखा हुआ कौशल या काम दूसरे सीखे या कौशल या काम को प्रभावित करता है तो वो हमारा अधिगम स्थानांतरण होता है। अधिगम स्थानांतरण के प्रकार की बात करें तो ये धनात्मक होता है, ऋणात्मक होता है और शून्य होता है। जैसे कि धनात्मक कैसे होता है, अगर आपने बचपन में साइकिल चलाया हुआ है तो वो साइकिल चलाया हुआ आपको बड़े होके बाइक या स्कूटी कुछ भी चलाने में हेल्प करता है, क्योंकि उस पर आपका बैलेंस प्रॉपर बन जाता है। लेकिन वहीं अगर ऋणात्मक की बात करें तो इसमें एक जगह से सीखा हुआ काम दूसरी जगह पे हेल्प नहीं करता है। वहीं शून्य की बात करें तो इसका जैसे कि आप आपका हिंदी बहुत अच्छा है और आपको मैथ दे दिया जाए पढ़ाने को, तो आपका जो हिंदी पढ़ाने का प्रोसेस है, हिंदी की चीज़ें हैं, हिंदी का ज्ञान है, वो आपके मैथ में बिल्कुल कोई मतलब नहीं है। तो ये हमारा शून्य स्थानांतरण हो जाएगा, जिसको हम जीरो कहते हैं। और ऋणात्मक में एक जगह का सीखा हुआ ज्ञान दूसरे जगह के सीखे हुए ज्ञान में हेल्पफुल नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, ये हो गया लर्निंग के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा।